क्या नाम है आपका?
सोनू चौहान गाजीपुर के ग्राम डोडाबी पोस्ट बोगना हम लोग का है।
सोनू चौहान। हम्म। हम्म। आ, क्या लगता है किसका माहौल लग रहा है इस समय?
देखिए हम आपको बता रहे हैं कि भाजपा जो सरकार है दक्षिण में पूरा साफ है और उत्तर भारत में वो आप है।
हम्म। हम्म।
दक्षिण में आप देखें तो तमिलनाडु में उनतालीस सीट है और अगली बार वहाँ कांग्रेस और डीएमके ने मिलकर पूरा जीता था उनतालीस के उनतालीस सीटों। इस बार एक मिनट एक मिनट बात सुनिए उनतालीस वहाँ से जीतेगी कर्नाटक में अट्ठाईस सीट है लोकसभा की जिसमें से पच्चीस बीजेपी ने जीती थी।
तो ये तो मान हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
पच्चीस जीती थी कर्नाटक में अट्ठाईस सीट है वहाँ पच्चीस जीती थी वहाँ भी हार रही है वहाँ दो चार पाँच पाँच है वही ढेर है। तेलंगाना में सत्रह सुनिए हाँ तेलंगाना में देखिए सत्रह सीट है वहाँ भी वो दो चार पाँच पाँच है वही दो पाँच तो चार पाँच तो उसी बार पाई थी इस बार वो भी नहीं पाएगी।
यानी पच्चीस सीट में पाँच सीट सिर्फ पाएगी वहाँ पे। हम्म। हम्म।
देखिए और आंध्र प्रदेश में पच्चीस में एक भी नहीं पाएगी ये सब जानते हैं।
हम्म।
और उस बार देखिए केरल में बीस सीट है लोकसभा की उसमें उन्नीस Rahul Gandhi वहीं से जीते थे वायनाड से खुद सांसद हैं।
हम्म हम्म हम्म।
बीस में बीस वहाँ भी हारेगी सीधे सीधे समझिए। वहाँ तो एकदम साफ है। रही बात महाराष्ट्र की उद्धव ठाकरे उनके साथ थे शिवसेना साथ थी इस बार टूटी है।
अड़तालीस सीट में इकतालीस सीट निकाले थे।
अड़तालीस में इकतालीस निकाले थे इस बार भी शिवसेना उस बार इक्कीस बाईस पे लड़ी थी इस बार कांग्रेस के साथ और शरद पवार के साथ एनसीपी के साथ लड़ रही है कांग्रेस के साथ तो वहाँ तीन दल जो मजबूत हैं वो साथ ही मिलकर लड़ रहे हैं तो वहाँ भी हमको लग रहा है कि सात आठ पाएगी उससे बेसी नहीं पाएगी।
हम्म। हम्म। तो मोदी जी तो मोदी जी महाराष्ट्र में तो एकदम लग गए हैं पूरा और वहीं पे रैली अपना कर रहे हैं जोरदार की शिवसेना जो है वहाँ की वहाँ पे मजबूत मना रही है इसलिए मोदी जी वहीं पे धरना दिए हैं।
देखिए मोदी जी का देखिए हम हमारे समझ से मोदी जी प्रधानमंत्री के साथ साथ प्रचार मंत्री भी हैं वो प्रचार करते हैं केवल सीधे सीधे समझिए।
हम्म। हम्म।
वो प्रचार करते हैं उनको कुछ हमारे हिसाब से जितना इस बार प्रचार करना है कर लीजिए। हमको लग रहा है कि असम में तेरह सीट है वहाँ भी नहीं पाएंगे वो पूरा पूर्वोत्तर साफ है।
हम्म।
पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी उनको चलने नहीं देगी।
हम्म।
अब देखिए बिहार में चालीस लोकसभा की सीट है जबकि उनतालीस जीते थे एक किशनगंज की कांग्रेस जीती थी। वहाँ भी हमको लग रहा है कि तेजस्वी यादव और कांग्रेस का जो गठबंधन है वहाँ भी वो चलेंगे नहीं।
हम्म।
यूपी में अस्सी लोकसभा सीट में जो काफ़ी उनका था हमको लग रहा है कि काफ़ी अच्छी अच्छी जो सीट उस बार जीते थे जैसे कन्नौज जीते थे वो भी हारेंगे।
हम्म। हम्म।
हमको लग रहा है कि अपना गाजीपुर तो खुद ही हारेंगे यहाँ कोई सवाल ही नहीं है। जैसे वोट गिनती होगा वैसे ही पीछे हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
बीजेपी का कैंडिडेट यहाँ यहाँ समझ जाइए।
हम्म।
बलिया हारेंगे हमको लग रहा है घोसी सौ परसेंट राजभर हारेंगे। पूर्व मत समझिए केवल पूर्वी उत्तर प्रदेश में एक समझिए कि केवल गोरखपुर की सीट मुझे लग रहा है कि फंस रहा है नहीं तो इधर बस्ती वस्ती देवरिया और बनारस से तो अखिलेश यादव ने ही खुद कर दिए हैं कि हमारे एक सीट वहीं से जा रही है बाकी मैं अस्सी में उन्यासी सीट जीत रहा हूँ तो मैं वहाँ लग रहा है कि प्रधानमंत्री जीत जाएंगे।
हम्म। अच्छा बनारस बनारस।
बाकी और जगह हमको लग रहा है कि अमेठी से स्मृति ईरानी हारेंगी।
हम्म।
अब देखिए कन्नौज से अखिलेश यादव जीतेंगे।
आ, अमेठी से स्मृति ईरानी हार जाएँगे जो कि बीजेपी के मुख्य कही जाती है।
कन्फर्म। देखिए ना वो खुद कही थी तेरह रुपया किलो चीनी मिल रहा मिलेगा। आप देख लीजिए यहीं दुकान है किराना के पूछ लीजिए तेरह रुपया मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है।
हम्म।
आप वहाँ से वो बोली थी देखिए जितना मीठा बोली थी चीनी के लिए देखिए कितना कड़वा हो गया है तिरालीस रुपया चालीस रुपया पार है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब देखिए और वहाँ वो बोली थी और एक कुछ और वादा की थी तेरह रुपया चीनी का और कुछ वादा ऐसे की थी।
गैस चार सौ रुपये।
हाँ गैस लेकर धरना वहाँ रोड पे गैस सिलेंडर लेकर बैठ जाती थी।
हम्म।
आप सोचिए जी हाँ देखिए वो सब मनमोहन सिंह को मनमोहन सिंह को चूड़ी भेजी थी जबकि देखिए सबसे समझ जाए कि वो इतना बड़ वो स, हमको लगता है कि मतलब मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट प्रधानमंत्री नेहरू के बाद मुझे लगता है कि मनमोहन सिंह ही थे जो कि इकोनॉमिक्स बहुत उनको ज़्यादा मतलब कैसे देखिए उन्नीस सौ इक्यानवे की क्या स्थिति थी भारत को और कहाँ से कहाँ लेकर चले गए हैं।
और प्रधानमंत्री जी को चूड़ी भी भेजी थी। हम्म। हम्म पंद्रह दिन का राशन बचा हुआ था।
हाँ देख लीजिए उसमें कहाँ से कहाँ लेकर चलेंगे देश को।
हम्म।
और वैसे मोदी जी अब देखिए आप देखिए आप कह रहे हैं कि मोदी जी प्रचार कर रहे हैं साढ़े आठ हज़ार करोड़ का जो उड़न खटोला खरीदे हैं उससे क्यों नहीं प्रचार कर रहे हैं?
तो इस समय कौन मोदी जी को टक्कर दे सकता हम्म।
यहाँ गाजीपुर उतारें देखिए साढ़े आठ हज़ार करोड़ का उतर रहा है उनके एयरपोर्ट पे उतारें उतारना चाहिए ना उससे प्रचार करना चाहिए।
हम्म। पटना में भी छोटी ट्रेन छोटिए से गए थे छोटी वाली जहाज़ से।
हाँ छो, छोटे हेलीकॉप्टर से उड़ रहे हैं छोटे हेलीकॉप्टर से उतर रहे हैं सोचिए वो जो साढ़े आठ हज़ार करोड़ का अपने लिए खरीदे हैं तो उससे प्रचार करिए ना उसको देखिए एयरपोर्ट पर उतारिए देखिए लैंड कर रहा है सही से।
हम्म। हम्म। हम्म।
देखिए आप खुद देखिए।
इस, इसमें तो खान सर भी कहते कि जो है कि कहाँ काहे नहीं बड़की जहाजिया से आया है वो तो फुलवारी स्टेशन में तोड़ के निकल जाएगी जाएगी।
हाँ। हाँ हाँ वही ना वही ना कर रहे हैं। आप देखिए पच्चीस सीट में पच्चीस सीट वहाँ का राजस्थान में जीती थी वहाँ पच्चीस में पच्चीस में बहुत सीटें हारेगी।
हम्म।
आप सोचिए जैसे चार सौ कर रहा है उसका तीन सौ तीन के आसपास आया था तीन सौ दो की तीन सौ दो लोकसभा हाँ तीन सौ दो लोकसभा जीते थे।
तीन सौ दो आया था। हम्म।
आ, और सोचिए कि जबकि उसका स्ट्राइक रेट अस्सी प्लस था यहाँ चौंसठ चौंसठ यूपी में था पच्चीस में पच्चीस वहाँ था महाराष्ट्र वहाँ मध्य प्रदेश में उनतीस में अट्ठाईस था एक छिंदवाड़ा वाला वो कमलनाथ सिंह की लड़के वाली सीट हारे थे।
हम्म हम्म।
अब जबकि वहाँ वो सीट उसकी कम हो रही है बंगा बंगाल में कम हो रही है बिहार में कम हो रही है। अब सोचिए कर्नाटक में हरियाणा में दस में दस जीते थे वहाँ एक दो पा जाएँ दिल्ली में चार और तीन का गणित चल रहा है जबकि आम आदमी पार्टी चार पे जीत लड़ रही है कांग्रेस तीन पे वहाँ सात में समझ जाइए कि हाँ सातों सीट हार रही है हरियाणा की सीट हार रही है।
हम्म।
अब देखिए राजस्थान में भी उसका हार रही है वहाँ देखिए मध्य प्रदेश में आ रही है यूपी में आ रही है। तब जो जो पूरा सौ परसेंट वहाँ से देखिए दिल्ली पूरा जीती थी पूरा राजस्थान जीती थी पूरा गुजरात जीती थी पूरा हरियाणा जीती थी तब उसका तीन सौ तीन था।
हम्म।
अब सोचिए वहाँ से सीटें कम हो रही हैं तो कैसे बढ़ेगा सोचिए कैसे क्यों नहीं घटेगा।
आ, आ, दोस्तों जो है कि आ, हमने तो एक आंकड़ा को आपको बताया है उन्नीस सौ निन्यानवे से लेके 2024 2019 तक और 2024 में, यानी कि जो आंकड़ा हमने बताया है उस आंकड़े को लेकर जब जब पूरे देश में कम वोट पड़ा है इसका हानि सीधा सीधा भारतीय जनता पार्टी को हुआ है। और इस बार बावन परसेंटेज कहीं वोट पड़ रहा है, कहीं चौवन परसेंटेज वोट पड़ रहा है। हालांकि अड़सठ परसेंटेज
बंगाल में सबसे ज़्यादा सड़सठ सड़सठ अड़सठ बंगाल में पड़ा है।
अड़सठ और सड़सठ जो है कि परसेंटेज आपका उन्नीस में पड़ा था, उसके बाद जो है कि चौदह में पड़ा था, तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी थी।
हम्म।
लेकिन इस बार चौवन परसेंटेज पड़ रहा है, पचपन परसेंटेज पड़ रहा है, बावन परसेंटेज, यानी कि भारतीय जनता पार्टी हारेगी।
हम्म, तो सोचिए कहीं ना कहीं नाराज़ होगी जनता तभी तो। हम्म, समझिए कि मतलब अब वो तो वो तो फाइनल डिसीजन चार तारीख को पता चलेगा, मगर ये निश्चित है कि इतना आसान नहीं है कि जैसे हम कर रहे हैं क्या जैसे हर साल होता था ना 2014 में 2019 में जैसे काउंट होता था वैसे बीजेपी आगे निकल जाती थी।
हम्म, हम्म। यानी जो हम लोग का आंकड़ा है इस आंकड़े से तो हार रही है।
जैसे आठ बजे काउंटिंग स्टार्ट हुआ, आठ बजे लोग चिल्लाने लगते थे कि भाजपा इतना सीट पर आगे चल रही है, आगे चल रही है, आगे चल रही है। इस बार वैसा नहीं होगा, तुरंत ही चिल्लाने नहीं लगेंगे कि हम जीत रहे हैं, जीत रहे हैं।
अच्छा, एक चीज़ और विकास की बात करें तो चार लाख किलोमीटर ये सड़क बनवाए हैं, इस पे कुछ कहेंगे आप?
हम्म।
इस पे वोट मिलेगा?
चार लाख किलोमीटर देखिए <clears throat> रोड बना है, मगर देखिए आप ये भी तो देखिए कि जीडीपी जो बता रहे हैं कि बढ़ी है हमारी, देखिए वो अस्सी परसेंट करीब घाटे में है उसका।
हम्म, हम्म।
अब देखिए कि मतलब उस समय देखिए करीब जब प्रधानमंत्री वो थे मनमोहन सिंह, तो उस समय चौंसठ लाख करीब का कर्जा था। इस समय कुछ दो एक सौ चौंसठ लाख की कितना कर्जा, दो सौ चौंसठ के आसपास ही मतलब आ, तीन चार गुना मतलब देश कर्जा में हो गया है, चार गुना पाँच गुना कर्जा में हो गया है।
दो तीन गो चार गुना है।
तो कहाँ से कर रहे हैं?
हम्म।
यदि पैसा आप ले फोकट का लेकर किसी से कर रहे हैं।
अच्छा, रेलवे रेलवे की बात करें तो जब लालू जी मंत्री हुआ करते थे तो उस समय फ़ायदा हुआ था दो सौ करोड़ रुपए का शायद।
हम्म, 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 आज भी रेलवे लगातार लगातार घाटे में है।
तो अब इस इस समय जो रेलवे की बात है वो कुछ ही दिनों में जो है कि ये बिकने जा रही है रेलवे, इसके बारे में क्या कहेंगे?
देखिए रेलवे में जो प्राइवेट मतलब समय प्राइवेट हो रहा है ना, वो सबसे बड़ी समझिए सबसे ज़्यादा मुझे ये इसी का तकलीफ़ है।
प्राइवेटाइजेशन
दरअसल ये कह सकते हैं आप कि जो मध्यम परिवार है, जो मध्यम परिवार, हर परिवार के पास ये नहीं पैसा है कि वो जहाज़ से चले, और हर परिवार के पास इतना तो औकात ज़रूर है कि वो रेलवे से चल सके। अब आप रेलवे को बेच रहे हैं, जो कि एकदम छोटा से छोटा प्रत्याशी मतलब छोटा से छोटा आदमी आ, आदमी रेलवे से जाता है, ट्रेन से
पैसेंजर वाला बोगी जो है वो नॉर्मल वाली बोगी जनरल वो कम हो गई है अब।
हाँ कम हो गई है, तो उस मतलब समझिए कि उसी से जा रहा है और उसी को आप बेच रहे हैं, तो सोचिए कि इस पे गरीब को धक्का लग रहा है ना, कहीं ना कहीं मतलब नुकसान हो रहा है ना, तो कहीं ना कहीं केवल गरीबों को इस समय समझिए कि नीचे गिराया नीचे गिराया जा रहा है।
हम्म। चलिए साथियों, जो है कि जो भी योजना है भारतीय जनता पार्टी की हमने गिनाया और सपा का जो योजना है वो भी हमने यानी कि गठबंधन का जो योजना है उसको भी हमने गिनाया। आपको क्या लगता है कि आखिरकार इस बार किसका माहौल चल रहा है, कौन आगे निकलेगा? परसेंटेज बताइए या जो है आंकड़ा बताइए कुछ। तो यहीं पे वीडियो समाप्त करते हैं, नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। धन्यवाद।